नमस्कार शिक्षार्थियों, Community Health ट्रेनिंग प्रोग्राम में मैं आपके साथ doctor Pawan Kumar Chauhan, senior executive officer. हमारा आज का जो यूनिट है Community Health ट्रेनिंग प्रोग्राम के अंतर्गत जो फर्स्ट सब्जेक्ट है आपका बेसिक लाइफ साइंसेस, उसके अंतर्गत ये चौथी यूनिट है सामान्य रोगों के निवारण और घरेलू उपचार। तो आज हम इस यूनिट पर बातचीत करेंगे, चर्चा करेंगे और स्वास्थ्य के बारे में समझेंगे, उन सामान्य बीमारियों के रोगों के बारे में भी जानेंगे जो अक्सर लोगों को मौसम बदलते वक्त या वैसे भी हो जाती हैं। तो सभी बीमारियों में ध्यान रखिए कि कुछ ही बीमारियां ऐसी हैं जो डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है, चिकित्सक से परामर्श करने की ज़रूरत है और आपको मेडिसिन लेने की भी ज़रूरत है। लेकिन 65% से अधिक ऐसी छोटी-मोटी बीमारियां होती हैं या डिसऑर्डर्स हो जाते हैं जिनमें हमें किसी तरह की कोई मेडिसिन लेने की आवश्यकता नहीं होती। तो ध्यान रहे कि ऐसी स्थिति में जब कोई भी किसी तरह का डिसऑर्डर हमको लगता है, स्वास्थ्य से संबंधित कोई प्रॉब्लम हमें महसूस होती है, तो हम क्या करें, कैसे उन बीमारियों से निजात पाएं, निवारण करें और क्या घर के अंदर कुछ ऐसी औषधियाँ, ऐसा भोजन, ऐसी चीज़ें हमारे पास हैं जिनके माध्यम से क्या हम उपचार कर सकते हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है और मैं समझता हूँ न केवल हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं के लिए अपितु उन सभी लोगों के लिए जो स्वास्थ्य बेहतर चाहते हैं, उन सभी के लिए ये आवश्यक है। तो इस लेसन के लिए हमारे साथ मौजूद हैं doctor Rajni Dubey. Doctor Rajni Dubey physician हैं, मैं उनका स्वागत करता हूं। नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में। तो आज डॉक्टर रजनी दुबे आपको इन सामान्य बीमारियों से चर्चा करेंगी, अवगत कराएंगी और किस तरह से इनका घरेलू उपचार किया जाए और किस तरह से स्वस्थ रहा जाए, इस पर वो बातचीत करेंगे।
आज हम बात करेंगे सामान्य रोगों का निवारण और घरेलू उपचार। किस तरीके से हम सामान्य रोगों को ट्रीट कर सकते हैं, मगर उससे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि स्वास्थ्य क्या है।
मनुष्य जीवन की विभिन्न अवस्थाएँ होती हैं, जैसे बालपन, किशोर अवस्था, वयस्क अवस्था और अंत में वृद्धावस्था। वो इन सब अवस्थाओं से गुजरता है और उसके लिए हर अवस्था में स्वस्थ रहना ज़रूरी है। ऋषियों ने भी कहा है कि जो भी हम कर्म करते हैं या जो भी धर्म करते हैं, वो सब हम इस शरीर के थ्रू करते हैं। तो ये शरीर ही ऐसा स्थान है जहाँ से हम सारे धार्मिक कृत्य करते हैं और इसको स्वस्थ रखना हमारा सबसे पहला कर्तव्य है। आयुर्वेद में भी कहा गया है, समदोषा समाग्नि सम धातु मलक्रिया प्रसन्न आत्मेंद्रिया स्वस्थ मिति धीयते, यानी कि जिसके सारे दोष, अग्नि और धातु और मल क्रिया सम अवस्था में रहती है और जिसकी आत्मा इंद्रिया मन प्रसन्न हो, तभी उसका शरीर स्वस्थ कहा जाता है। तो शरीर को स्वास्थ्य, शारीरिक, मानसिक और आ, हर तरीके से स्वस्थ रहना चाहिए। अब हमें हमारे मन में ये सवाल आता है कि शारीरिक स्वास्थ्य के लिए क्या मापदंड है, हम किस तरीके से अपने आप को हेल्दी रह सक रख सकते हैं, वो कौन सी आदतें हैं जिसके द्वारा हम हेल्दी रह सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि आप संतुलित आहार की आदत डालें, गहरी नींद में सोएं, शरीर के सभी अंग सामान्य आकार के हों और उचित रूप से कार्य करते हों। नाड़ी स्पंदन, रक्तदाब, शरीर का भार, यह सब भी नॉर्मल होना चाहिए, तभी हम मान सकते हैं कि कोई व्यक्ति स्वस्थ है। तो ये स्वास्थ्य के मापदंड हैं जिनसे हम मानते हैं कि व्यक्ति स्वस्थ है। अभी हमने माप बात करी कि वो कौन से मापदंड हैं जिसे देखकर हम ये बता सकते हैं कि व्यक्ति स्वस्थ है। बट कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ ऐसे प्रिवेंटिव मेजर्स हैं जिनके द्वारा आप अपने आप को डिजीज़ से फ्री रख सकते हैं। कुछ छोटी-छोटी बातें हैं जिनको आपको अपने जीवन में ढाल लेना चाहिए और उससे आप स्वस्थ रह सकते हैं। पहला, हमेशा खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद अपने हाथ को धोएं। हमेशा खाना पकाने के लिए और खाना रखने के लिए साफ़ बर्तनों का इस्तेमाल करें। खाना खाते वक्त कभी भी खाने के बीच में पानी ना पिएं। ये बात आपको बहुत लोग कहते होंगे और इसका कारण है कि ऐसा क्यों कहा जाता है, because जब हम खाना खाते हैं तो कुछ वैल्यूएबल एंजाइम्स होते हैं जो कि हमारे डाइजेशन में हेल्प करते हैं। तो जब हम ड्यूरिंग मील उसको पानी ले लेते हैं बीच में, तो ये एंजाइम डाइल्यूट हो जाते हैं और जो डाइजेशन का प्रोसेस है वो हैम्पर हो जाता है या हम कहें पुअर हो जाता है। अब ऑलवेज कीप द वाटर, पानी जो क्योंकि सबसे ज़रूरी चीज़ है आपके शरीर के लिए, तो उसको हमेशा क्लीन यूटेंसिल में रखें और कवर करके रखें जिससे उसमें कोई बैक्टीरिया या कोई गंदी चीज़ ना गिर जाए।
Always take clean water, specially अभी बारिशों का सीज़न आ रहा है, बारिश में पानी हमेशा इन्फेक्टेड हो जाता है, तो आप चाहें तो पानी को फ़िल्टर कर सकते हैं और अगर आपके घर में फ़िल्टर नहीं है तो पानी को बॉयल करके भी आप उसे मटके में या किसी भी चीज़ में भर के रख सकते हैं। इस तरह से वो क्लीन हो जाएगा। जैसे आप किसी को पानी पिलाते हैं तो हमेशा ध्यान रखिए कि पानी के अंदर अपनी उंगलियां डुबोकर उसे पानी सर्व ना करें, या ख़ुद भी अगर आप पानी पी रहे हैं तो अपनी उंगलियों को पानी में ना डुबोएं। सबसे इम्पॉर्टेंट बात जिसके लिए सरकार भी आजकल सब लोगों को बोल रही है, अवॉइड यूजिंग पॉलीथीन बैग्स और प्लास्टिक बैग्स। कभी भी कोई भी सामान प्लास्टिक बैग्स या पॉलीथीन्स में ना रखें। अगर रखना भी है, आप लाए भी हैं मार्केट से और आपको फ्रिज में सामान रखना भी है तो आप उसको पॉलीथीन और प्लास्टिक में से निकाल के रखें और कोशिश ये करें कि मार्केट जाएं तो अपना झोला लेकर जाएं और प्लास्टिक और पॉलीथीन्स ना लाएं, क्योंकि इससे पॉल्यूशन बढ़ता है। अब हम बात करेंगे कॉमन होने वाले डिजीज़ के बारे में। पहले हम बात करते हैं टॉन्सिलाइटिस। टॉन्सिलाइटिस एक बड़ी कॉमन बीमारी है जो कि एक इन्फेक्टेड डिजीज़ है और इसमें जो सिम्टम्स आते हैं, स्वोलन टॉन्सिल्स, आप कभी देखा होगा आपने कि आपके कान के पास जो है आपको ऐसे लगता है कुछ सूजन हो रही है, गले में दर्द होने लगता है, कुछ भी सटकने में आपको प्रॉब्लम होती है और आसपास की जो नेक के साइड्स की जो लिम्फ नोड्स होती हैं वो टेंडर हो जाती है और जब बहुत एक्यूट कंडीशन होती है तो कई बार फीवर भी आ जाता है। अब इसके लिए हम आपको कुछ होम रेमेडीज़ बताते हैं जिनको यूज़ करके आप फर्स्ट एड कर सकते हैं और हो सकता है अगर इन्फेक्शन ज़्यादा ना हो तो आप ठीक भी हो सकते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट इसमें जो इस्तेमाल करने की चीज़ है वो है तुलसी। तुलसी तुलसी का यूज़ क्यों किया जाता है? Because tulsi is a broad spectrum anti microbial property होती है तुलसी के अंदर। तो जो जब आप इसे यूज़ करते हैं तो ये आपकी थ्रोट की जो लाइनिंग है या जो टॉन्सिल्स हैं जिनमें इन्फ्लामेशन हो गई है उस पर वर्क करती है और आपको रिकवर करने और क्योर करने की कोशिश करती है। इसके लिए हम एक डिकॉक्शन बनाते हैं और उस डिकॉक्शन से गार्गल्स करते हैं। डिकॉक्शन बनाना मुश्किल नहीं है। डिकॉक्शन बनाने के लिए आप 250 ml water में तुलसी की 10 पत्तियां डाल दीजिए, उसको उबालिए 5 से 10 मिनट सिम पे रखकर और फिर उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक डालकर आप उसके गरारे गार्गल्स कर सकते हैं। और मान लीजिए इन्फेक्शन थोड़ा ज़्यादा है, आपको लगता है कि मुझे रिकवरी और तेज़ चाहिए, तो आप उस उसी डिकॉक्शन का 50 ml लेकर गार्गल्स पाँच से चार बार चार से पाँच बार कर सकते हैं। मतलब आप रिपीटेडली उनको गार्गल्स को कर सकते हैं, तीन से चार से लेके पाँच बार तक भी आप कर सकते हैं। बट समटाइम्स ऐसा होता है कि इन्फेक्शन ज़्यादा होने के कारण या ठंडा पानी पीने के कारण आपको बहुत पेन होता है and you are not able to even speak. अब उस केस में हमें कुछ अलग ट्रीटमेंट भी करने पड़ते हैं। तुलसी वाला ट्रीटमेंट तो आप करते ही करते हैं, बट उसके अलावा हम कुछ और भी कर सकते हैं। ये सामने पिक्चर में आपको ये जो लकड़ी नज़र आ रही है, ये मुलेठी है, जो कि आपको किसी भी पंसारी की दुकान पे मिल सकती है। आप मुलेठी लेकर उसको च्यू कर सकते हैं और दो से तीन बार आप दिन में दो दिन तक उसको च्यू कर सकते हैं। उससे आपका जो गले में चोकिंग हो रही है ठंडा पानी पीने से, इन्फेक्शन होने के कारण, उसमें आराम मिलता है। उसके अलावा आप फाइव लीव्स ऑफ गुआवा, मतलब अमरूद के पेड़ की पांच पत्तियां लेके उसको 200 हंड्रेड एम एल वाटर में बॉईल करके तीन से चार बार उससे भी आप 200 एम एल वाटर में बॉईल करने के बाद तीन चार बार उसको थोड़ा-थोड़ा लेकर पी सकते हैं और इवन चाहें तो उसके गार्गल्स भी कर सकते हैं। तो ये जो आपको प्रॉब्लम हो रही है स्वेल करने में, बोलने में, उससे आपको आराम मिलेगा। अब हम नेक्स्ट डिजीज़ पे आते हैं, that is the malaria, जो कि बारिशों के सीज़न में बहुत ज़्यादा होता है। जब ह्यूमिड हो जाता है तब बैक्टीरियाज बहुत ज़्यादा ग्रो करते हैं एंड ये एक मॉस्किटो बॉर्न डिजीज़ है जो कि पैरासाइट से होता है। पैरासाइट जो है ब्लड सक करता है, फिर जाके दूसरे को बाइट करता है और आपको मलेरिया होता है। और मलेरिया में जो सिम्टम्स आते हैं वो हाई ग्रेड फीवर आता है विद शिवरिंग एंड चिल्स। तो इसके अंदर भी अभी मैंने बताया कि तुलसी जो है it's very beneficial, it has very good antimicrobial properties. तो किसी भी तरह के फीवर में आप तुलसी का यूज़ कर सकते हैं। इवन मलेरिया में भी आप तुलसी का यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर भी आप डिकॉक्शन बनाते हैं। इसमें आप दो तरह की तुलसी यूज़ करते हैं, एक जो आपके आपको आराम से मिल जाती है और एक होती है श्यामा तुलसी। मैं आपको श्यामा तुलसी की भी पिक्चर दिखाती हूँ। ये है श्यामा तुलसी। श्यामा तुलसी और प्लेन तुलसी दोनों लेकर आप ट्वेंटी ट्वेंटी लीव्स लेकर उसको श्यामा तुलसी और प्लेन तुलसी को बॉईल करते हैं पानी के अंदर और उसका फिर उसको फ़िल्टर करते हैं, उसका डिकॉक्शन बना के दिन में तीन बार लेते हैं। और अगर आपको अच्छे रिजल्ट चाहिए, सपोज़ आपका फीवर उतर भी गया है तो भी आप कम से कम पाँच से सात दिन तक इसको ले सकते हैं। बट अगर आप देखते हैं कि तीन दिन के बाद भी पेशेंट का फीवर नहीं उतर रहा है और पेशेंट की कंडीशन में कोई चेंज नहीं आ रहा है, बल्कि कंडीशन और डिटोरेट हो रही है, तो आपको इमीडिएटली डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। ये नहीं सोचना चाहिए कि मैं घर में ही इसका ट्रीटमेंट करूँगा, कई बार इमरजेंसी भी अराइज हो सकती है। वायरल फीवर, ये भी ड्यूरिंग जब बारिश का सीज़न होता है तब वायरल फीवर आफ्टर रेन जो है सारे बैक्टीरियाज ग्रो करते हैं, ड्यूरिंग रेन भी बैक्टीरियाज ग्रो करते हैं, तो वायरल फीवर भी बहुत कॉमन होता है इस सीज़न में। इसमें भी आपको तीन से पाँच दिन का फीवर रहता है और वायरल फीवर में भी हम दोनों तरह की तुलसी का इस्तेमाल करते हैं। इसके अंदर टेन लीव्स ऑफ ईच तुलसी हम लेकर थ्री कप ऑफ वाटर में बॉईल करते हैं हल्का सिमर पर, और पाँच से दस मिनट तक बॉईल करने के बाद इस डिकॉक्शन को भी हम पाँच से सात दिन दिन में तीन बार लेते हैं। और उसके अलावा इसके अंदर हम दस दस तुलसी हर लीव्स की लेते हैं। अब ईयर एक, ईयर एक में आपको बहुत कान में दर्द होता है, तो जब कान में दर्द होता है तो कान दर्द के there are so many causes, तो आपको पता नहीं चलता कि क्या कॉज है, क्यों कान में दर्द हो रहा है। तो इसमें हम ज़्यादा फर्स्ट एड नहीं करते हैं। पहले हम क्या करते हैं, किसी कपड़े, सूखे कपड़े को लेके गर्म करके उससे हॉट फॉर्मेंटेशन करते हैं, और अगर कान से कोई डिस्चार्ज नहीं है तो हम थोड़ा सा गर्म मस्टर्ड ऑयल कान में डाल सकते हैं और उसके बाद इफ हम उसको क्लीन कर सकते हैं कान को। मगर अगर कोई भी चेंज नहीं आता है, कान में दर्द होता रहता है, तो हमें डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। एक और बड़ी कॉमन बीमारी जो देखने को मिलती है वो है कंजक्टिवाइटिस। कंजक्टिवाइटिस में आँख एकदम लाल हो जाती है, सूज जाती है, पानी निकलने लगता है। उसके अलावा जब आप सो के उठते हैं तो आपकी आंखें चिपक जाती हैं। तो कंजक्टिवाइटिस में जो सबसे अच्छी रेमेडीज़ है, होम रेमेडी है, वो है रोज़ वाटर। आप चाहें तो मार्केट से रोज़ वाटर ख़रीद सकते हैं, नहीं तो आप खुद भी बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए आपको पांच रोज़ेज़ लेकर उसके पेटल्स अलग-अलग करने होते हैं और उसको वन कप ऑफ वाटर में डालकर उबालना होता है। जब वो आधा रह जाए तो उसको फ़िल्टर कर दें, फ़िल्टर करके स्ट्रेन कर लें, स्ट्रेन करके उसको अपने फ्रिज में रख दें और दो से तीन ड्रॉप आपको उसको आइज़ में डालना होता है दिन में तीन बार। ऐसा करने से आपको आराम आता है, बट स्टिल अगर आँख लाल होती ही जाए और आराम ना है, क्योंकि कंजक्टिवाइटिस में भी तीन से पाँच दिन का इंक्यूबेशन पीरियड होता है ठीक होने में, और मान लीजिए तीन दिन में आपको लगता है कि रेडनेस नहीं कम हो रही है और आइज़ की जो प्रॉब्लम थी वो वैसी की वैसी परसिस्ट है, तो आपको फिर डॉक्टर के पास जाना चाहिए। टूथ एक, ये भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। कई बार रात में सोते वक्त अचानक ही दांत में दर्द हो जाता है। अगर आपके घर में लौंग का तेल पड़ा है तो आप लौंग के तेल को उस अफेक्टेड एरिया में लगा सकते हैं, और तुलसी अगर घर में है तो तुलसी का रस निकाल के उस अफेक्टेड एरिया में लगा सकते हैं, और नहीं कुछ समझ आ रहा तो सिर्फ लौंग को अपने दांत में रख के भी सो सकते हैं, क्योंकि लौंग बहुत अच्छा एंटी इन्फ्लामेटरी वर्क करती है। और मैं अगेन बार-बार आप सबको यही बोल रही हूँ जो मेरे हेल्थ वर्कर्स हैं कि अगर पेशेंट की कंडीशन नहीं ठीक होती है तो आपको उसको डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए।
अब हम बात करते हैं जॉन्डिस के बारे में। जॉन्डिस भी अब इस सीज़न में होने वाली बड़ी कॉमन बीमारी है और ये यूजुअली वाटर बॉर्न डिजीज़ है कि हम जब कोई भी इन्फेक्टेड वाटर ले लेते हैं तो उसके कारण हमारा लिवर इन्फेक्टेड हो जाता है और वो हमें जॉन्डिस हो जाता है। जॉन्डिस में पेल कलर का स्टूल आता है, डार्क कलर का यूरिन आता है, स्किन पे ईचिंग होने लगती है, नोजिया वॉमिटिंग होता है, बहुत ही एक्यूट केस में रेक्टल ब्लीडिंग तक होता है और डायरिया, फीवर, चिल्स, वीकनेस। मगर अगर रेक्टल ब्लीडिंग की कोई कंडीशन आती है तो आपको उस पेशेंट को छेड़ना ही नहीं है, उसको डायरेक्ट डॉक्टर को ही रेफ़र करना है। बट अगर आप मान लीजिए आपको दिखता है कि उसकी आइज़ में येलोनेस आ रही है और स्किन थोड़ी येलो लग रही है तो आप उसको बेसिक ट्रीटमेंट दे सकते हैं। इसमें दो हर्ब्स हैं जो बहुत अच्छा काम करती हैं और ये हर्ब्स आपको ईजिली मिल जाएंगी, हर गार्डन में उगती हैं और ये अपने आप उगती हैं, इनको उगाने की ज़रूरत नहीं है। एक हर्ब है जो ऊपर दिख रही है पुनर्नवा, दूसरी हर्ब है भूअमलकी। इसको भूअमलकी ऊपर वाली जो हर्ब है पुनर्नवा, वो आप गांव में किसी से भी पूछिए तो लोग इसका साग बना के खाते हैं, इसको गधे पुदना करके भी बोलते हैं और साग बना के इसका खाया जाता है। जो नीचे वाली हर्ब्स है भूअमलकी, ये अपने आप उग जाती है, छोटी सी हर्ब होती है, इसका मतलब बहुत छोटे साइज़ की होती है। जब आप इसको, इसके पत्तों को उखाड़ के देखेंगे तो पीछे आपको छोटे-छोटे से आंवले नज़र आएंगे, आंवले की साइज़ के इसके आपको गोल गोल चीज़ें नज़र आएंगी और ये बहुत छोटा सा प्लांट होता है भू अमलकी। पुनर्नवा और भू अमलकी are the best medicine for the liver and jaundice, even hepatitis में भी भू अमलकी का बहुत अच्छा रोल है। आप पुनर्नवा के पाँच ग्राम पुनर्नवा ले लें और उसको पानी के साथ ग्राइंड कर लें, पहले धो लें अच्छे से, धोने के बाद उसको वाटर के साथ ग्राइंड करें और उसको पी लें और ऐसा दिन में कम से कम एक बार ज़रूर करें। और भू अमलकी में हमें पूरा का पूरा प्लांट को जड़ समेत उतारना, उखाड़ना होता है और उखाड़ कर हम उसको, उसका जूस निकाल कर पीते हैं। डायरिया में भी, डायरिया में आपको कुछ नहीं करना है, जो अमरूद के पत्ते होते हैं वो पांच पत्ते लेके दिन में दो बार उन पत्तों को लेना है, इससे आपको डायरिया में बहुत आराम आएगा। अब हम बात करते हैं शाइटिका। शाइटिका एक ऐसा पेन है जो कि आपकी कमर से शुरू होता है और आपके पैर तक जाता है। कई बार पेशेंट आके कंप्लेन करते हैं कि हमको जब खड़े होते हैं तो बड़ी एक पैर में बहुत अकड़ाहट होती है और ये दर्द हमारी कमर से लेके हमारी लोअर तक, लोअर फुट तक जा रहा है। इसके लिए हम इसको हम शाइटिका रोग कहते हैं और इसमें बहुत अच्छा एक टेस्ट होता है, पेशेंट को लिटाकर उसे पैर ऊपर करने को कहें, वो सीधा पैर नहीं कर पाता है तो इसका मतलब उसको शाइटिका रोग है। इसके अंदर हमें दो प्लांट बहुत इंपॉर्टेंट है, जो ऊपर प्लांट दिख रहा है वो है हार सिंगार। हार सिंगार की पहचान, हार सिंगार के का पत्ता आपको, पेड़ आपको हर जगह मिलता है। इसके जो फूल होते हैं उनमें बड़ी खुशबू होती है, वो सफ़ेद और पीले रंग के होते हैं। इससे आप हार सिंगार के प्लांट को पहचान सकते हैं। नीचे मैंने पलाश के फूल दिखाए हैं जो कि लाल रंग के होते हैं। पलाश भी आपको हर जगह मिल जाएगा। तो शाइटिका रोग में हम सौ पत्ते हार सिंगार के लेते हैं और कुछ फूल पलाश के लेते हैं और इन दोनों को हम एक लीटर पानी में उबालते हैं जब तक ये थ्री बाय फोर्थ ना रह जाए। उसके बाद उसको फ़िल्टर करते हैं और एक टाइट बोतल में रख कर उसको फ्रिज में रख देते हैं और आपको रोज़ दो चम्मच इसको एक महीने तक कम से कम खाना है, एक से, कम से कम एक से दो महीने तक पीना है तो आपको शाइटिका रोग में बहुत आराम आएगा। अगर किसी को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा पेन है और वो चाहता है कि वो डॉक्टर से कंसल्ट करे तो वो डॉक्टर से कंसल्ट कर सकता है, मगर इस ट्रीटमेंट को वो कंटिन्यू सभी मेडिसिन्स के साथ रख सकता है। तो इसको बनाकर आप आराम से मतलब हेल्थ वर्कर्स उनको बता सकते हैं कि आप इसे बना के फ्रिज में रख लीजिए और रोज़ दो चम्मच इसको पीना है। अब हम आते हैं पेन इन जॉइंट पे। पेन इन जॉइंट वैसे बहुत तरीके का होता है, ऑस्टियोआर्थराइटिस है, रूमेटॉइड अर्थराइटिस है, गाउट है, तो कहीं का भी पेन हो सकता है, किसी भी जॉइंट का पेन हो सकता है। इसके अंदर आप अपने पार्क में देखिएगा अश्वगंधा के पौधे लगे होते हैं जो कि बहुत छोटे-छोटे होते हैं। आपको उसकी जड़ का इस्तेमाल करना होता है अश्वगंधा के पौधे का। जड़ भी आपको मार्केट में आराम से मिल जाती है। आप उसे लाइए, उसको ग्राइंड करिए, उसका पाउडर बनाइए और दो से चार ग्राम अश्वगंधा पाउडर दूध के साथ आपको एक महीने तक लेना है। इससे आपके पेन, जॉइंट पेन में बहुत आराम आएगा। अब हम बात करते हैं पित्ती और एलर्जिक रिएक्शन की। ये जो है इसमें पेशेंट को बहुत प्रॉब्लम होती है। ये आपको फ़ोटो में दिख रहा होगा, उभार से नज़र आते हैं, खुजली होती है, रेडनेस होती है, वो स्किन वहाँ पर ड्राई हो जाती है और पेशेंट बहुत परेशान होता है। कई बार उसको हाई ग्रेड फीवर तक आ जाता है। इसके अंदर आप 250 ग्राम काली तुलसी लेंगे और उसको एक लीटर पानी में 10 मिनट तक उबालेंगे। उसके बाद जो आपके नहाने की बकेट है उसमें जो पानी है उसके अंदर आप इसको मिला देंगे। उसके बाद आपको मग्गे से उस पोर्शन को इस पानी से धोना है और दिन में कम से कम दो बार ऐसा ज़रूर करें। और इसमें आपको स्पेशली ये ध्यान रखना होता है, इसके नाम से ही आपको पता चल रहा होगा पित्ती, तो जितनी भी गर्म चीज़ें होती हैं वो सब आपको अवॉइड करनी होती हैं। जैसे लाल मिर्च का सेवन बंद करा दीजिए पेशेंट का, खटाई मिर्च मसाले ये सब बंद करा दीजिए। आप जब उसका ये सब भी बंद कराएंगे तो भी उसको बहुत आराम आएगा। और उसे कहिए कि टेक प्लेंटी ऑफ वाटर। और हर डिजीज़ में ये भी ध्यान रखिए कि पेशेंट का स्टमक एकदम क्लीन होना चाहिए।
डायबिटीज़, जो कि बहुत ही कॉमन बीमारी है। आप शहर में तो आपको पहले तो हम सोचते थे कि ये शहर के लोगों की, शहर के लोगों की बीमारी है, बट अब ऐसा नहीं रहा है। शहर क्या गाँव में भी अब आपको ऐसे लोग मिलते हैं जिनको ये बीमारी होती है। क्यों? क्योंकि हमारा लाइफस्टाइल बहुत बिगड़ चुका है। ये एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स है जो कि पेनक्रियास की डिस्टर्बेंस के कारण होता है। हमारा जो कार्बोहाइड्रेट्स है, फैट है और प्रोटीन है जो हम लेते हैं, उसका मेटाबॉलिज्म डिस्टर्ब हो जाता है और हमारा जो जो कन्वर्जेंस है इन कार्बोहाइड्रेट फैट और मेटाबॉल कार्बोहाइड्रेट फैट और प्रोटीन का, वो डिस्टर्ब हो जाता है और हमारे ब्लड में और यूरिन में शुगर आनी शुरू हो जाती है। बेसिकली ये जो हमारा लाइफस्टाइल है उसके कारण होता है। हमारा लाइफस्टाइल बहुत डिस्टर्ब है, हम लोग आज के टाइम में काम कम करना चाहते हैं और सिटिंग प्रोफेशन हमारा बहुत है, हम एक्सरसाइज नहीं करते हैं, बिल्कुल व्यायाम नहीं करते हैं। तो जो लोग रेगुलर व्यायाम करते हैं उनका शुगर काफ़ी व्यायाम से भी कंट्रोल हो जाता है। उसके अलावा आप एक चम्मच एलोवेरा लीजिए, एलोवेरा को साइड से काट कर उसका जूस निकाल लीजिए और एक चम्मच एलोवेरा जूस उसको आप बेल पत्र जो होते हैं, आराम से आपको कहीं भी बेल पत्र मिल जाएंगे, बेल के पेड़ हर जगह होते हैं, नहीं तो आप मंदिर जाइए, सोमवार के दिन भगवान शिव पे बेल पत्र बहुत चढ़ते हैं और आयुर्वेद में स्पेशली कहा गया है वो बेल पत्र जो शिव पे चढ़ाए जाते हैं they are very good anti diabetic. तो आप 10 बेल पत्र लीजिए, एक चम्मच एलोवेरा जूस लीजिए, पत्र को का जूस निकाल लीजिए और एलोवेरा का जूस आपके पास है, इन दोनों को मिक्स करिए और डेली एक महीने तक इसको लेते रहिए। अब हम बात करते हैं हाई ब्लड प्रेशर की। तो high blood pressure due to cholesterol भी हो सकता है, high blood pressure due to stress भी हो सकता है, high blood pressure due to metabolic disorders भी हो सकता है। हाई ब्लड प्रेशर बेसिकली एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है, तो इसके लिए भी कुछ होम रेमेडीज़ हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए आपका high blood pressure due to cholesterol है तो उसके लिए आप लहसुन ले सकते हैं। लहसुन को छील के सुखा के उसका पाउडर बना लीजिए और आधा चम्मच लहसुन पाउडर आप डेली लीजिए। मगर इसमें हेल्थ वर्कर्स को एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो लहसुन का इंटेक ज़्यादा नहीं कर पाते हैं या ज़्यादा खाने से उनको स्किन में रैशेज़ होने लगते हैं, गर्मी लगने लगती है और प्रॉब्लम हो जाती है। तो उस ऐसे पेशेंट को आप ध्यान रखिए कि लहसुन मुझे पूरा चम्मच नहीं देना है, उनको लहसुन मुझे आधा आधा चम्मच नहीं देना है, उसमें हमें उसे पहले वन फोर्थ से शुरू करना है, हो सके तो वन फोर्थ से भी कम में शुरू करें। जब आपको लगे कि पेशेंट ने इसको अडॉप्ट करना शुरू कर दिया है, पेशेंट को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो रही है, तब आप धीरे धीरे इसकी डोज़ बढ़ाएं। जिन लोगों को बीपी स्ट्रेस के कारण हो रहा है, उनको आप आधा चम्मच अश्वगंधा पाउडर दे सकते हैं। अश्वगंधा की तस पिक्चर मैंने आपको पहले दिखाई ही थी। अश्वगंधा की जो जड़ है वो मार्केट में मिल जाती है, उसको आराम से पीस कर उसका पाउडर बनाकर आप आधा चम्मच पेशेंट को दे सकते हैं। उसके अलावा आप दो से पाँच फूल हार सिंगार के प्लांट के दे सकते हैं। हार सिंगार का प्लांट भी मैंने आपको पहले दिखाया था, उसके फूल भी दिखाए थे। वाइट कलर के फूल्स होते हैं जिनकी पीली पीली सी डंडी होती हैं, आप वो फूल दो से पाँच पेशेंट को खाने को दे सकते हैं। उसके अलावा पेशेंट को प्लेंटी ऑफ जूसेस पीने को देते हैं। जूसेस क्यों दिया जाता है? जूसेस एक तो डिटॉक्सिफिकेशन का काम करता है, आपके सिस्टम को क्लीन करता है। उसके अलावा जूसेस में पोटेशियम्स बहुत होता है। हमको जब भी हाई बीपी होता है तो हमारी बॉडी में हमें कहा जाता है कि नमक कम खाना है। क्यों? क्योंकि बॉडी जब सोडियम को रिटेन करती है तो बीपी बढ़ता है। उसके कंपनसेट में जब हम कैल्शियम का इंटेक बढ़ा, पोटेशियम का इंटेक बढ़ा देते हैं तो हमारा बीपी कंट्रोल में आ जाता है। इसीलिए हमको जूसेस का सेवन बहुत ज़्यादा करना चाहिए बीपी के पेशेंट को, और हो जितना हो सके नमक और घी फैट को अवॉइड करना चाहिए, लाइट फूड खाना चाहिए और अपनी दिनचर्या को थोड़ा सा बदल लेना चाहिए। अब हम लास्ट में बात करते हैं कैंसर की। तो कैंसर के लिए मैं आप हेल्थ वर्कर्स को बताना चाहूँगी कि कैंसर कॉमन डिजीज़ में नहीं आता है, इसलिए कभी भी कैंसर के ट्रीटमेंट के बारे में ना सोचें। सिर्फ आप कैंसर के पेशेंट को कुछ घर में इस्तेमाल करने वाली चीज़ें बता सकते हैं, उसे कभी भी ये ना कहें कि हम ट्रीट करेंगे कैंसर को। कैंसर के लिए हमेशा पेशेंट को जो कंसल्टेंट होते हैं, जो एक्सपर्ट्स होते हैं, उनकी सुपरविज़न में ही ट्रीटमेंट कराना चाहिए। आप सिर्फ उनको ये कह सकते हैं कि जितने भी फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स कलर्ड होते हैं उनका यूजेस ज़्यादा से ज़्यादा करें, क्योंकि इन सब में क्रेटिनाइड और लाइकोनिन होता है जो कि कैंसर की सेल्स को क्योर करने में हेल्प करता है। इन फ्रूट्स में आप ब्लैक ग्रेप्स ले सकते हैं, ऑरेंज ले सकते हैं, वाटरमेलन ले सकते हैं, पपाया ले सकते हैं, मतलब जिनमें भी आपको बहुत ज़्यादा कलर नज़र आता है वो सारे फ्रूट का इनटेक आप बढ़ा दें। चाहे तो आप पेशेंट को ये भी कह सकते हैं कि आप अपनी मील में maximum fruit and juices increase कर लीजिए, चपातीस जो है वो कम कर दीजिए। जितना आप लाइट फूड लेंगे, जितना आपकी डाइजेशन सिस्टम पे लोड कम पड़ेगा, उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। वेजिटेबल्स में भी टमाटो है, एकदम रेड कलर का होता है, कैरेट है एकदम ग्रीन रेड, वो भी रेड कलर की है, पालक एकदम ग्रीन कलर का है। उसके अलावा आप जो है red bell pepper, yellow bell peppers, broccoli है, इन सब का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कैंसर के पेशेंट को जब आप ये डाइट बताएंगे तो उससे उसको बहुत मदद मिलेगी।
तो हेल्थ वर्कर्स, मुझे लगता है कि मैंने जो आपको पढ़ाया वो आपने अच्छे से सुना, उसे सीखा और उसको इस्तेमाल करने की कोशिश करिएगा और हम फिर आएंगे और फिर आपको अगले चैप्टर के बारे में बताएंगे। नमस्कार, धन्यवाद।